C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय दो। भिन्न एवं दशमलव। पृष्ठ उनतीस। दो दशमलव एक। भूमिका। आपने पिछली कक्षाओं में भिन्न एवं दशमलव के बारे में अध्ययन किया है। भिन्नों के अध्ययन में हम उचित भिन्न, विषम भिन्न, मिश्रित भिन्न और भिन्नों के योग एवं व्यवकलन के बारे में चर्चा कर चुके हैं। हमने भिन्नों की तुलना, तुल्य भिन्न, भिन्नों को संख्या रेखा पर निरूपित करना और भिन्नों को क्रमबद्ध करना के बारे में भी अध्ययन किया है। दशमलवों के अध्ययन में हम उनकी तुलना, संख्या रेखा पर उनका निरूपण और उनका योग एवं व्यवकलन के बारे में चर्चा कर चुके हैं। अब हम भिन्नों एवं दशमलवों के गुणन एवं भाग के बारे में अध्ययन करेंगे। दो दशमलव दो। भिन्नों के बारे में आपने कितनी अच्छी तरह अध्ययन किया है। उचित भिन्न वह भिन्न होती है जो संपूर्ण के एक भाग को निरूपित करती है। क्या सात बटा चार एक उचित भिन्न है? इसके अंश अथवा हर में कौन बड़ा है? विषम भिन्न संपूर्ण एवं उचित भिन्न का संयोजन होता है। क्या सात बटा चार एक विषम भिन्न है? यहाँ अंश अथवा हर में कौन बड़ा है? विषम भिन्न सात बटा चार को एक तीन बटा चार के रूप में लिखा जा सकता है। यह एक मिश्रित भिन्न है। क्या आप उचित, विषम एवं मिश्रित भिन्न में से प्रत्येक के पाँच उदाहरण लिख सकते हैं? उदाहरण एक, तीन बटा पाँच के पाँच तुल्य भिन्न लिखिए। हल, तीन बटा पाँच के तुल्य भिन्नों में से एक, तीन बटा पाँच बराबर तीन गुणा दो बटा पाँच गुणा दो बराबर छह बटा दस है। शेष चार तुल्य भिन्न आप स्वयं ज्ञात कीजिए। पृष्ठ तीस। उदाहरण दो। रमेश ने एक प्रश्नावली का दो बटा सात भाग हल किया, जबकि सीमा ने उस प्रश्नावली का चार बटा पाँच भाग हल किया। ज्ञात कीजिए कि दोनों में से किसने कम भाग हल किया। हल, यह ज्ञात करने के लिए कि किसने प्रश्नावली का कम भाग हल किया, आइए दो बटा सात और चार बटा पाँच की तुलना करते हैं। इनको समान भिन्नों में परिवर्तित करने पर हम पाते हैं दो बटा सात बराबर दस बटा पैंतीस, चार बटा पाँच बराबर अट्ठाईस बटा पैंतीस। क्योंकि दस अट्ठाईस से छोटा है, इसलिए दस बटा पैंतीस अट्ठाईस बटा पैंतीस से छोटा है। अतः दो बटा सात चार बटा पाँच से छोटा है।
रमेश ने सीमा की तुलना में कम भाग हल किया। उदाहरण तीन, समीरा ने तीन एक बटा दो किलो सेब और चार तीन बटा चार किलो संतरे खरीदे। समीरा द्वारा खरीदे गए फलों का कुल भार कितना है? हल, फलों का कुल भार बराबर तीन एक बटा दो जमा चार तीन बटा चार किलो बराबर सात बटा दो जमा उन्नीस बटा चार किलो बराबर चौदह बटा चार जमा उन्नीस बटा चार किलो बराबर तैंतीस बटा चार किलो बराबर आठ एक बटा चार किलो है। उदाहरण चार, सुमन प्रतिदिन पाँच दो बटा तीन घंटे पढ़ती है। वह अपने इस समय में से दो चार बटा पाँच घंटे विज्ञान और गणित में लगा देती है। दूसरे विषयों के लिए वह कितना समय लगाती है? हल, सुमन के अध्ययन का कुल समय बराबर पाँच दो बटा तीन घंटे बराबर सत्रह बटा तीन घंटे। सुमन द्वारा विज्ञान एवं गणित में लगाया समय बराबर दो चार बटा पाँच बराबर चौदह बटा पाँच घंटे। पृष्ठ इकतीस। अतः उसके द्वारा दूसरे विषयों में लगाया गया समय बराबर सत्रह बटा तीन घटा चौदह बटा पाँच घंटे बराबर सत्रह गुणा पाँच बटा पंद्रह घटा चौदह गुणा तीन बटा पंद्रह घंटे बराबर पिचासी घटा बयालीस बटा पंद्रह घंटे बराबर तैंतालीस बटा पंद्रह घंटे बराबर दो तेरह बटा पंद्रह घंटे। प्रश्नावली दो दशमलव एक। एक, हल कीजिए। एक, दो घटा तीन बटा पाँच, दो, चार जमा सात बटा आठ, तीन तीन बटा पाँच जमा दो बटा सात, चार, नौ बटा ग्यारह घटा चार बटा पंद्रह, पाँच, सात बटा दस जमा दो बटा पाँच जमा तीन बटा दो, छः, दो दो बटा तीन जमा तीन एक बटा दो, सात, आठ एक बटा दो घटा तीन पाँच बटा आठ। दो, निम्नलिखित को अवरोही क्रम में रखिए। एक, दो बटा नौ, दो बटा तीन, आठ बटा इक्कीस, दो, एक बटा पाँच, तीन बटा सात सात बटा दस। तीन, एक जादुई वर्ग में प्रत्येक पंक्ति, प्रत्येक स्तंभ एवं प्रत्येक विकर्ण की संख्याओं का योग समान होता है। क्या यह एक जादुई वर्ग है? चार बटा ग्यारह है, नौ बटा ग्यारह है, दो बटा ग्यारह है, तीन बटा ग्यारह है, पाँच बटा ग्यारह है, सात बटा ग्यारह है, आठ बटा ग्यारह है, एक बटा ग्यारह, छह बटा ग्यारह है। प्रथम पंक्ति के अनुदेश चार बटा ग्यारह जमा नौ बटा ग्यारह जमा दो बटा ग्यारह बराबर पंद्रह बटा ग्यारह।
चार, एक आयताकार कागज़ की लंबाई बारह एक बटा दो सेंटीमीटर और चौड़ाई दस दो बटा तीन सेंटीमीटर है। कागज़ का परिमाप ज्ञात कीजिए। पाँच, दी हुई आकृति में एक त्रिभुज ए बी ई, दो आयत बी सी डी ई का परिमाप ज्ञात कीजिए। किसका परिमाप ज़्यादा है? यहाँ एक आकृति दी हुई है जिसमें ए बी का माप पाँच बटा दो सेंटीमीटर है, ए ई का माप तीन तीन बटा पाँच सेंटीमीटर है, बी ई का माप दो तीन बटा चार सेंटीमीटर है और ई डी का माप सात बटा छह सेंटीमीटर है। छह, सलील एक तस्वीर को किसी फ्रेम यानी चौखट में जड़ना चाहता है। तस्वीर सात तीन बटा पाँच सेंटीमीटर चौड़ी है। चौखट में उचित रूप से जड़ने के लिए तस्वीर की चौड़ाई सात तीन बटा दस सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं हो सकती। तस्वीर की कितनी काट छांट की जानी चाहिए? पृष्ठ बत्तीस। सात, रितु ने एक सेब का तीन बटा पाँच भाग खाया और शेष सेब उसके भाई सोमू ने खाया। सेब का कितना भाग सोमू ने खाया? किसका हिस्सा ज़्यादा था? कितना ज़्यादा था? आठ, माइकल ने एक तस्वीर में रंग भरने का कार्य सात बटा बारह घंटे में समाप्त किया। वैभव ने उसी तस्वीर में रंग भरने का कार्य तीन बटा चार घंटे में समाप्त किया। किसने ज़्यादा समय कार्य किया? यह समय कितना ज़्यादा था? दो दशमलव तीन, भिन्नों का गुणन। आप जानते हैं कि एक आयत का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात किया जाता है। यह लंबाई गुणा चौड़ाई के बराबर होता है। यदि किसी आयत की लंबाई एवं चौड़ाई क्रमशः सात सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर है तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा? इसका क्षेत्रफल सात गुणा चार बराबर अट्ठाईस वर्ग सेंटीमीटर होगा। यदि आयत की लंबाई एवं चौड़ाई क्रमशः सात एक बटा दो सेंटीमीटर एवं तीन एक बटा दो सेंटीमीटर है तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा? आप कहेंगे कि यह सात एक बटा दो गुणा तीन एक बटा दो बराबर पंद्रह बटा दो गुणा सात बटा दो वर्ग सेंटीमीटर है। संख्याएँ पंद्रह बटा दो और सात बटा दो भिन्न हैं। दिए हुए आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए यह ज्ञात करना आवश्यक है कि भिन्नों को गुणा कैसे किया जाए। हम अब इसे सीखेंगे।
दो दशमलव तीन दशमलव एक एक भिन्न का पूर्ण संख्या से गुणन। बाईं तरफ़ आकृति दो दशमलव एक में दी हुई तस्वीर को देखिए। प्रत्येक छायांकित यानी शेडेड भाग वृत्त का एक चौथाई भाग है। दो छायांकित भाग मिलकर वृत्त के कितने भाग को निरूपित करेंगे? ये एक बटा चार जमा एक बटा चार बराबर दो गुणा एक बटा चार को निरूपित करेंगे। आकृति दो दशमलव एक। यहाँ दो वृत्त दिए गए हैं, जिसमें प्रत्येक वृत्त में एक बटा चार भाग छायांकित है। दो छायांकित भागों को संयोजित करने पर हम आकृति दो दशमलव दो को प्राप्त करते हैं। आकृति दो दशमलव दो का छायांकित भाग वृत्त के किस भाग को निरूपित करेगा? यह वृत्त के दो बटा चार भाग को निरूपित करता है। आकृति दो दशमलव दो। यहाँ तीन वृत्त दिए गए हैं, जिसमें दो वृत्त में दो बटा चार भाग छायांकित है। पृष्ठ तैंतीस। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि आकृति दो दशमलव एक के छायांकित टुकड़े मिलकर आकृति दो दशमलव दो के छायांकित भाग के समान हैं, अर्थात हमें आकृति दो दशमलव तीन प्राप्त होती है। आकृति दो दशमलव तीन। यहाँ प्रत्येक दो वृत्त के एक बटा चार छायांकित भाग मिलकर एक वृत्त के दो बटा चार छायांकित भाग बनाते हैं। अथवा दो गुणा एक बटा चार बराबर दो बटा चार। क्या अब आप बता सकते हैं कि आकृति दो दशमलव चार किसे निरूपित करेगी? आकृति दो दशमलव चार। यहाँ प्रत्येक तीन वर्ग के एक चौथाई भाग छायांकित हैं, जो कि मिलकर एक वर्ग का तीन चौथाई भाग बनाता है। और आकृति दो दशमलव पाँच किसे निरूपित करेगी? आकृति दो दशमलव पाँच। यहाँ तीन वर्ग दिए गए हैं। प्रत्येक वर्ग नौ भागों में विभाजित है, जिसमें से दो भाग छायांकित हैं। अब ये तीन वर्ग मिलकर एक वर्ग बनाते हैं, जिसमें छह बटा नौ भाग छायांकित है। आइए अब हम तीन गुणा एक बटा दो ज्ञात करते हैं। तीन गुणा एक बटा दो बराबर एक बटा दो जमा एक बटा दो जमा एक बटा दो बराबर तीन बटा दो।
हम यह भी पाते हैं, एक बटा दो जमा एक बटा दो जमा एक बटा दो बराबर एक जमा एक जमा एक बटा दो बराबर तीन गुणा एक बटा दो बराबर तीन बटा दो। इसलिए तीन गुणा एक बटा दो बराबर तीन गुणा एक बटा दो बराबर तीन बटा दो। इसी प्रकार दो बटा तीन गुणा पाँच बराबर दो गुणा पाँच बटा तीन बराबर डैश। क्या आप बता सकते हैं तीन गुणा दो बटा सात बराबर डैश, चार गुणा तीन बटा पाँच बराबर डैश। पृष्ठ चौंतीस। अभी तक हमने जितनी भिन्नों की चर्चा की है, अर्थात एक बटा दो, दो बटा तीन, दो बटा सात और तीन बटा पाँच, वे सभी उचित भिन्न हैं। विषम भिन्नों के लिए भी हमारे पास है दो गुणा पाँच बटा तीन बराबर दो गुणा पाँच बटा तीन बराबर दस बटा तीन। प्रयास कीजिए तीन गुणा आठ बटा सात बराबर डैश, चार गुणा सात बटा पाँच बराबर डैश। अतः किसी पूर्ण संख्या को किसी उचित अथवा विषम भिन्न से गुणा करने के लिए हम पूर्ण संख्या को भिन्न के अंश के साथ गुणा करते हैं और भिन्न के हर को अपरिवर्तित या समान रखा जाता है। प्रयास कीजिए। एक, ज्ञात कीजिए ए दो बटा सात गुणा तीन, बी नौ बटा सात गुणा छह, सी तीन गुणा एक बटा आठ, डी तेरह बटा ग्यारह गुणा छह। यदि गुणनफल एक विषम भिन्न है तो इसे मिश्रित भिन्न के रूप में व्यक्त कीजिए। दो दो गुणा दो बटा पाँच बराबर चार बटा पाँच को सचित्र निरूपित कीजिए। प्रयास कीजिए। ज्ञात कीजिए एक, पाँच गुणा दो तीन बटा सात, दो एक चार बटा नौ गुणा छह। किसी मिश्रित भिन्न को एक पूर्ण संख्या से गुणा करने के लिए सर्वप्रथम मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में परिवर्तित कीजिए और तब गुणा कीजिए। इसीलिए तीन गुणा दो पाँच बटा सात बराबर तीन गुणा उन्नीस बटा सात बराबर सत्तावन बटा सात बराबर आठ एक बटा सात। इसी प्रकार दो गुणा चार दो बटा पाँच बराबर दो गुणा बाईस बटा पाँच बराबर डैश।
भिन्न प्रचालक का के रूप में। आकृति दो दशमलव छह को देखिए। दो वर्ग पूरी तरह से समरूप हैं। प्रत्येक छायांकित टुकड़ा एक के एक बटा दो को निरूपित करता है, इसलिए दोनों छायांकित टुकड़े मिलकर दो के एक बटा दो को निरूपित करते हैं। दो छायांकित एक बटा दो भागों को संयोजित कीजिए, यह एक को निरूपित करता है। इस प्रकार हम कहते हैं कि दो का एक बटा दो एक भाग है। हम इसे एक बटा दो गुणा दो बराबर एक के रूप में भी प्राप्त कर सकते हैं। आकृति दो दशमलव छह। यहाँ दो वर्ग दिए गए हैं। प्रत्येक वर्ग का एक बटा दो भाग छायांकित है। ये दोनों छायांकित भाग मिलकर एक पूरा वर्ग बनाते हैं। पृष्ठ पैंतीस। अतः दो का एक बटा दो बराबर एक बटा दो गुणा दो बराबर एक। आकृति दो दशमलव सात के समरूप वर्गों को देखिए। प्रत्येक छायांकित टुकड़ा एक के एक बटा दो भाग को निरूपित करता है, इसलिए तीन छायांकित टुकड़े मिलकर तीन के एक बटा दो भाग को निरूपित करते हैं। तीन छायांकित भागों को संयोजित कीजिए, यह एक एक बटा दो अर्थात तीन बटा दो को निरूपित करता है, इसलिए तीन का एक बटा दो तीन बटा दो है और एक बटा दो गुणा तीन बराबर तीन बटा दो, अतः तीन का एक बटा दो बराबर एक बटा दो गुणा तीन बराबर तीन बटा दो। इस प्रकार हम देखते हैं कि का गुणन को निरूपित करता है। आकृति दो दशमलव सात। यहाँ तीन वर्ग दिए गए हैं। प्रत्येक वर्ग का एक बटा दो भाग छायांकित है। इन तीनों छायांकित भागों को मिलाकर एक पूरा वर्ग और एक बटा दो वर्ग बनता है। फरीदा के पास बीस कंचे हैं। रेशमा के पास फरीदा के कंचों का एक बटा पांच है। रेशमा के पास कितने कंचे हैं? जैसा कि हम जानते हैं, का गुणन को दर्शाता है, इसलिए रेशमा के पास एक बटा पांच गुणा बीस बराबर चार कंचे हैं। इसी प्रकार हम पाते हैं कि सोलह का एक बटा दो, एक बटा दो गुणा सोलह बराबर सोलह बटा दो बराबर आठ है। प्रयास कीजिए। क्या आप बता सकते हैं कि एक दस का एक बटा दो, दो सोलह का एक बटा चार, तीन पच्चीस का दो बटा पांच क्या है?
उदाहरण पाँच, चालीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या का एक बटा पाँच अंग्रेज़ी पढ़ना पसंद करते हैं। कुल संख्या का दो बटा पाँच गणित पढ़ना पसंद करते हैं और शेष विद्यार्थी विज्ञान पढ़ना पसंद करते हैं। एक, कितने विद्यार्थी अंग्रेज़ी पढ़ना पसंद करते हैं? दो, कितने विद्यार्थी गणित पढ़ना पसंद करते हैं? तीन, कुल विद्यार्थियों की संख्या का कितना भाग यानी फ्रैक्शन विज्ञान पढ़ना पसंद करता है? पृष्ठ छत्तीस। हल। कक्षा के कुल विद्यार्थियों की संख्या बराबर चालीस। एक, इनमें से कुल संख्या का एक बटा पाँच अंग्रेज़ी पढ़ना पसंद करते हैं। अतः अंग्रेज़ी पढ़ना पसंद करने वाले विद्यार्थियों की संख्या चालीस का एक बटा पाँच बराबर एक बटा पाँच गुणा चालीस बराबर आठ है। दो, स्वयं प्रयास कीजिए। तीन, अंग्रेज़ी एवं गणित पसंद करने वाले विद्यार्थियों की संख्या बराबर आठ जमा सोलह बराबर चौबीस है। अतः विज्ञान पसंद करने वाले विद्यार्थियों की संख्या बराबर चालीस घटा चौबीस बराबर सोलह है। अतः वांछित भिन्न सोलह बटा चालीस है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा सात की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक।